Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Guys, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे हैं और आपकी उत्तराखंड लेक्चरर स्क्रीनिंग की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हिंदी के फिर से 20 से 22 महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अपने उन दोस्तों को भी शेयर करें जो इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अभी तक दोस्तों पाँच वीडियोज़ आ चुके हैं और आज ये छठा वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज का पहला क्वेश्चन है, रस्सी जल गई पर ऐठन नहीं गई, लोकोक्ति का अर्थ क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको पढ़ना है और इसका आंसर बताना है। और आप प्लीज़ स्कोर अपना कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन इसमें सही हो रहे हैं। तो देखिए, पहला ऑप्शन है हमारा योग्यता से अधिक आकांक्षा करना, धन नष्ट हो जाने के उपरांत भी सेखी का ना जाना, इच्छा अधूरी रह जाना, घमंड में चूर रहना। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर रहेगा बी, धन नष्ट हो जाने के उपरांत भी सेखी का ना जाना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में तद्भव शब्द का चयन कीजिए। चार ऑप्शन है आपके सामने, कपूर, आकाश, प्रकाश, समुद्र। आपको बताना है इन चारों में से तद्भव शब्द कौन सा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, कपूर। तद्भव शब्द क्या होते हैं? तद्भव शब्द ऐसे शब्द होते हैं जो संस्कृत शब्दों से परिवर्तित होकर बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें इसके तत्सम की कि कपूर का तत्सम क्या होगा, तो कपूर का तत्सम हो जाएगा आपका कर्पूर। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वे शब्दांश जो बिना विकृत हुए ज्यों के त्यों हिंदी भाषा में आ गए हैं क्या कहलाते हैं? ठीक है, चार ऑप्शन है आपके सामने, तद्भव शब्द, तत्सम शब्द, विदेशी शब्द या फिर देशज शब्द। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा राइट आंसर रहेगा बी, तत्सम शब्द। ठीक है, ऐसे शब्द जो विकृत हुए बिना ज्यों के त्यों हिंदी भाषा में आ गए हैं, यानी कि जो तत्सम शब्द हैं ये दोस्तों संस्कृत के शब्द होते हैं, आपको ध्यान रखना है। और ये ज्यों के त्यों आ चुके हैं हिंदी में और इसी तरह से प्रयोग होते हैं, तो इस तरह के शब्दों को हम तत्सम शब्द कहते हैं। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बी रहेगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में मूल स्वर कौन सा है? देखिए चार स्वर हैं आपके सामने और आपको बताना है कि मूल कौन सा है इनमें से। ठीक है, ओ, आई, उ, आउ। अब आपको बताना है कि इसमें से जो मूल स्वर है वो कौन सा है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा राइट आंसर रहेगा सी, उ। आप ध्यान रखना है आपको जो मूल स्वर होते हैं दोस्तों इसमें चार स्वर आते हैं। पहला आता है हमारा अ, दूसरा आता है हमारा ई, तीसरा आता है उ और चौथा आता है हमारा र। तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी संभावनाएं रहती है। ठीक है, तो ये जो चारों हैं ये हमारे मूल स्वर के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, उपसर्ग से निर्मित निम्न शब्दों में से किस शब्द में प्र उपसर्ग नहीं लगा हुआ है? चार ऑप्शन है आपके सामने और आपको बताना है इनमें से प्र उपसर्ग किसके साथ नहीं जुड़ा हुआ है। प्रारंभ, प्रसिद्ध, प्रतिकूल या प्रमेय।
तो यहाँ पे दोस्तों हमारा राइट आंसर सी रहेगा, प्रतिकूल। देखिए प्रतिकूल में जो उपसर्ग है वो है हमारा क्या? प्रति, प्रति प्लस कूल, समझ गए ना आप। तो यहाँ पे बिल्कुल भी प्र का यूज नहीं हुआ है, बाकी सब में प्र यानी प्रारंभ, प्रसिद्ध और प्रमेय, सब में प्र प्र का यूज हुआ है, लेकिन यहाँ पे प्रति जो उपसर्ग है वो यूज हुआ है। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा प्र उपसर्ग नहीं है, किसमें नहीं लगा है, तो सी वाला आंसर हमारा सही रहेगा बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ज्येष्ठ का विपरीतार्थक बताना है कि क्या है? लघु, छोटा, लघुतम, कनिष्ठ। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर डी रहेगा, ज्येष्ठ का विपरीत हो जाएगा कनिष्ठ, विपरीत यानी विलोम। अगला प्रश्न है, भ्रमर का पर्यायवाची शब्द बताइए। चार ऑप्शन है आपके सामने, आपको बताना है इनमें से कौन सा भ्रमर का पर्यायवाची है। मिलिंद, वैश्वानर, अंबक या रसाल। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर रहेगा ए, मिलिंद। ठीक है, मिलिंद जो है दोस्तों ये भ्रमर का पर्यायवाची है, जबकि वैश्वानर जो है ये हमारा अग्नि का पर्यायवाची है, अंबक जो है हमारा ये आंख का पर्यायवाची है और रसाल जो है ये आम का पर्यायवाची है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पेट में पाँव होना मुहावरे का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन है, कोई बात मन में न रख सकना, दूसरा है अत्यंत छली या कपटी होना, तीसरा है अपनी बात जल्दी दूसरों पर प्रकट न करना और चौथा है किसी का भेद लेने के लिए उससे घनिष्ठता स्थापित करना। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बी रहेगा, अत्यंत छली या कपटी होना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, किस समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष्य होता है? चार ऑप्शन है आपके सामने, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास या बहुव्रीहि समास। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर रहेगा कर्मधारय समास। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शब्द में विसर्ग संधि है? चार ऑप्शन है आपके सामने और आपको बताना है कि इनमें से किस में विसर्ग संधि है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर रहेगा ए, निर्मिमेष। निर्मिमेष में विसर्ग संधि होगी। ठीक है, जबकि हम जलोर्मी की बात करें तो इसमें हमारी होगी क्या? गुण संधि। ठीक है, वागीश की बात करें तो इसमें हमारी होगी व्यंजन संधि। विस्मरण की बात करें तो इसमें भी हमारी व्यंजन संधि होगी। बचा कौन? निर्मिमेष। तो निर्मिमेष में हमारी विसर्ग संधि होगी। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से प्रत्यय है। चार ऑप्शन है आपके सामने, अति, नी, प्र या इक। इनमें से बताना है कि प्रत्यय कौन सा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, इक। ठीक है, जो इक है ये हमारा क्या है? प्रत्यय है, और बाकी जो है हमारे वो क्या है? उपसर्ग है। तो प्रत्यय, प्रत्यय क्या होते हैं दोस्तों? प्रत्यय ऐसे वाक्यांश होते हैं जो शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में विशेषता ले आए या परिवर्तन ले आए, उनको हम क्या कहेंगे? प्रत्यय कहेंगे। तो यहाँ पे अगर इक की बात हो रही है तो इक हमारा प्रत्यय है। ठीक है, उदाहरण के लिए अगर बात करें तो जैसे आर्थिक है तो आर्थिक में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? एक। धार्मिक है तो धार्मिक में भी एक प्रत्यय जुड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, भारतेंदु शब्द में कौन सी संधि है? चार ऑप्शन है आपके सामने, आपको बताना है कि भारतेंदु में कौन सी संधि है। दीर्घ संधि है, अयादि है, वृद्धि है या फिर गुण संधि है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, गुण संधि, ठीक है। भारतेंदु में कौन सी संधि हो जाएगी? गुण संधि। जब आप इसका संधि विच्छेद करोगे तो ये कुछ इस तरह से होगा, भारत प्लस इंदु, ठीक है, भारत प्लस इंदु। भारत में अ यहाँ से आ जाएगा प्लस ई और और ई मिला के हो जाएगा ए, ठीक है। तो इस तरह के जो सूत्र का यूज होता है वो गुण संधि में होता है, तो भारतेंदु में हमारी हो जाएगी गुण संधि। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, उच्चारण स्थान के आधार पर च किस वर्ग का व्यंजन है? चार ऑप्शन है, दंत्य, वत्सर्य, तालव्य या दंतोस्त्य। अब आपको बताना है कि भाई च किस वर्ग का व्यंजन है। तो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी, तालव्य। अब आपको ध्यान रखना है दोस्तों, च, छ, ज, झ और यो, ये जितने भी पांचों हैं, पांचों व्यंजन हैं, ये सब क्या आते हैं? तालव्य के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला प्रश्न, जो नियत समय से पहले या पीछे हो वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। ऑप्शन है सावधिक, असामयिक, अवश्यंभावी या सर्वकालिक। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी, अवश्यंभावी। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्द युग्मों में से कौन सा शब्द युग्म विलोम नहीं है? आपको बताना है इसमें से कौन सा विलोम नहीं है। ऑप्शन ए पक्ष विपक्ष, ऑप्शन बी आसपास, ऑप्शन सी थोड़ा बहुत और ऑप्शन सी नर्म दृष्ट। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर बी रहेगा, आसपास। आसपास जो है विलोम शब्द नहीं है, ये सहचर शब्द के अंतर्गत आएगा, जबकि पक्ष का विलोम हो जाएगा विपक्ष, थोड़ा का विलोम हो जाएगा बहुत और नम्र का धृष्ट, ठीक है, ये एक दूसरे का अपोजिट है, जबकि आसपास एक तरह से सहचर शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, अनु प्लस ऐषण बराबर अन्वेषण, ये किस संधि के नियम अनुसार होगा? चार ऑप्शन है, यण संधि, अयादि संधि, गुण संधि या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, यण संधि, ठीक है। अनु प्लस ऐषण की यदि हम बात करें तो जब हम इसकी संधि करेंगे, संधि विच्छेद करेंगे अनु प्लस ऐषण, तो यहाँ पे अनु यानी छोटा उ प्लस ए, उ प्लस ए बराबर हो जाएगा व। तो इस तरह का जो सूत्र होता है हमारा वो यण संधि के अंतर्गत यूज किया जाता है। तो यहाँ पे हमारी यण संधि होगी।
अगला प्रश्न है, जिस स्त्री को उसके पति ने छोड़ दिया हो, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए। ऑप्शन है हमारे प्रोसित पति का, खंडिका, परित्यक्ता, विधवा। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर सी रहेगा, ठीक है, परित्यक्ता। अगला प्रश्न है, किसी को जीतने की चाह, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है, जिजीविषा, जिगीषा, जितेंद्रिय या जिजीविषु। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बी रहेगा, जिगीषा। अगला प्रश्न है, बिना बुलाए आया हुआ व्यक्ति, इस वाक्यांश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द है, आमंत्रित, निमंत्रित, अनाहूत, आहूत। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा अनाहूत। बिना बुलाए आए हुए व्यक्ति को कहेंगे अनाहूत। अगला प्रश्न है, रात और संध्या के बीच की बेला, इस वाक्यांश के लिए इनमें से एक शब्द कौन सा होगा? ऑप्शन है आपके गोधुली, विहान, निषिद्ध या ध्वांत। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, गोधुली। रात और संध्या के बीच की जो बेला होती है उसको गोधुली बोला जाता है, ठीक है। और ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, आता रहता है एग्जाम के अंदर, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए, वर्तनी की दृष्टि से इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है? चार ऑप्शन है आपके सामने और आपको बताना है इनमें से कौन सा वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है। ओज, अलौकिक, ऐसना या सिंदूर। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर रहेगा बी, अलौकिक। अलौकिक जो है बिल्कुल सही लिखा हुआ है, ओज भी गलत लिखा है, ऐसना भी गलत लिखा है और सिंदूर भी गलत लिखा है। तो यहाँ पे हमारा बी वाला आंसर सही रहेगा। अगला प्रश्न और लास्ट प्रश्न हमारा, निम्न में से कौन शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? कृशांगी, तिथि, निरोग या पत्नी। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, कृशांगी। तो ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमने इस वीडियो के अंदर कवर किए हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। यदि पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।